हेलो स्टूडेंट्स, आज हम रीइंफोर्स CONCRETE डिज़ाइन पढ़ेंगे, जो आपका ये फिफ्थ सेमेस्टर का सब्जेक्ट है, ठीक है। उसका पहला लेक्चर स्टार्ट करेंगे जिसके अंदर दो चैप्टर कवर होंगे। जो फर्स्ट चैप्टर है basic and the second chapter about working stress and limit state method. So शुरू करते हैं गाइस। मेरा नाम है AMITESHWAR SINGH। So let's start with our first slide. So concrete है क्या? सबसे पहले जो हम यूजुअली हम इसको कह देते हैं कि मसाला है जो छत में डाला है, ठीक है। छत में डालने के लिए, कॉलम में, बीम में डालने के लिए जो मिक्सचर होता है, एक तो होता है मोर्टार, आपने सुना होगा बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन के अंदर। मोर्टार बेसिकली है सीमेंट, सैंड और वाटर का मिक्सचर। बट अगर उसके अंदर एग्रीगेट भी मिला दिए जाए, यानी कि बजरी, तो बनता है cement concrete. So it is a product obtained artificially by hardening of the mixture of cement, fine aggregates like sand and coarse aggregates like gravel, broken stones etcetera, और पानी के साथ मिला के होमोजेनसली इसको मिक्स करते हैं, जैसे कि मिक्सर के अंदर घुमा के आपने देखा होगा। तो उसके साथ जो हम मिक्स करके जो प्रोडक्ट फाइनली ऑब्टेन होता है उसको हम क्या कहते हैं, CONCRETE। एक्चुअली ये जो सीमेंट एंड वाटर के बीच में रिएक्शन है, यही हेल्प करती है हार्डनिंग ऑफ CONCRETE। सीमेंट आपको सब पता है कि जैसे ही उसको पानी लगता है वो हार्ड हो जाता है। So that's why with all this filler materials like sand and aggregate it becomes a hard mass, even much harder than a brick. So कौन कौन से टाइप्स के CONCRETE होते हैं, कितनी कितनी रेशियो में CONCRETE को मिलाया जाता है, और हम उस रेशियो को लिखते कैसे हैं, और उसका कितना एक्चुअल में कंप्रेसिव स्ट्रेंथ होता है। सो हमने ये सब जानना है, ठीक है guys. So first type is M ten concrete। M ten is basic concrete, इसको पीसीसी कहते हैं, means plain cement concrete। So इसकी रेशियो कैसे लिखते हैं, one is to three is to six. ये ऊपर दिया गया है सीमेंट, सैंड और एग्रीगेट की रेशियो, ठीक है। पहले सबसे पहले जो रेशियो होती है वो सीमेंट की होती है, वन मीन्स एक क्वांटिटी या एक बैच सीमेंट का। जैसे आप मान लो एक बट्ठल ले लो एक सीमेंट का, तीन उसमें होंगे रेते के और छः होंगे बजरी के, एग्रीगेट के, ठीक है। इसी सीक्वेंस में लिखते हैं हमेशा रेशियो को। और इसकी कंप्रेसिव स्ट्रेंथ कितनी होती है गाइस, टेन एम पी ए और newton per M M square. Means newton per M M square आपने सुना होगा, स्ट्रेस के यूनिट भी होते हैं, न्यूटन फोर्स के होते हैं और एम एम स्क्वायर एरिया के। कितनी फोर्स कितने एरिया पे अप्लाई होती है उसको हम स्ट्रेस कहते हैं, ठीक है।
और इसके यूनिट होते हैं एम पी ए भी लिखते हैं इसको, ठीक है। और टेन एम टेन का मतलब क्या होता है, एम मतलब मिक्स, कौन सा मिक्स है इसके अंदर, और टेन है उसकी कंप्रेसिव स्ट्रेंथ, ठीक है। Next is M fifteen. M fifteen is comprises of the ratio one is to two is to four. इसका मतलब क्या है, ये कहाँ यूज़ होगी? जो प्लेन सीमेंट कंक्रीट है पहले बताया, वो तो हम यूजुअली फाउंडेशन में जब हम राफ्ट फाउंडेशन डाल लेते हैं बीम से भरी हुई, उसके अंदर फिलिंग करनी होती है तो यूजुअली पीसीस की कर देते हैं। और एम फिफ्टीन यूजुअली स्लैब्स के अंदर यूज़ होता है, जो हम छतें डालते हैं उसके अंदर एम फिफ्टीन की रेशियो यूज़ होती है। एम ट्वेंटी की रेशियो जो है वो है one is to one point five to three, मतलब ये थोड़ा हार्डर, इसमें सीमेंट ज़्यादा हो गया और ये थोड़ा हार्ड प्रॉपर्टी शो करेगा, उसको इसकी स्ट्रेंथ भी ज़्यादा होएगी, which is twenty mega pascal और newton per M M square. Next is M twenty five. M twenty five की रेशियो होगी one is to one is to two. So उसके बाद जो आते हैं एम थर्टी से लेके एम हंड्रेड तक, वो होते हैं डिज़ाइन मिक्सेस। इनकी स्ट्रेंथ होएगी वैसे ही M means mix and thirty means thirty newton per M M square. और हम इसको डिज़ाइन मिक्स कहते हैं क्योंकि हमें ये इनकी फ़िक्स रेशियो नहीं होती, ये हम रेशियो में मिला के अलग अलग उसकी स्ट्रेंथ निकाली जाती है कि थर्टी फाइव आती है, फोर्टी आएगी, फिफ्टी, फोर्टी फाइव आएगी, फिफ्टी, अगर फोर्टी सेवन पॉइंट फाइव आती है तो हम उसको पूरा का पूरा फोर्टी एट मान लेंगे, और फोर्टी एट पॉइंट फाइव आती है तो फोर्टी नाइन मान लेंगे। तो वो सारे जो ग्रेड्स होंगे फोर्टी एट, फोर्टी नाइन, ये एम फिफ्टी के ग्रेड्स होंगे, ठीक है guys. So M twenty usually use होता है कॉलम एंड जो बीम्स हैं उसके अंदर, और M twenty five usually columns के अंदर, not beams. Next is requirements of good concrete. जो हमें अच्छे कंक्रीट की रिक्वायरमेंट्स क्या हैं, ठीक है। एक तो कैसे बनेगा अच्छा कंक्रीट, जो मटेरियल है चाहे वो फाइन एग्रीगेट है या कोर्स एग्रीगेट है, एक तो क्लीन होना चाहिए और हार्ड होना चाहिए। Next is it should have good workability. Workability का मतलब हम जितना भी मसाला बनाएं वो सारा का सारा पत्थर से पूरा का पूरा बाहर आ जाए, मतलब उसका फ्लो अच्छा हो, वो जमा ना रह जाए, सूखा ना रह जाए कहीं, या वो मिक्स करते वक्त उसके पत्थर टूट ना जाएं। सो हार्ड भी होने चाहिए और वर्केबिलिटी भी अच्छी होनी चाहिए। It should be compact and dense.
जो कंक्रीट है वो कम्पैक्ट और डेंस होना चाहिए, मीन्स घना और अच्छे से बैठा हुआ होना चाहिए, दबा हुआ। It should be durable so that weathering agencies have least effect on on them. इनके ऊपर वेदरिंग एजेंसीज लाइक हवा, बारिश का इफेक्ट कम से कम हो। Water cement ratio should be accurate. जो वाटर सीमेंट रेशियो है मीन्स बराबर होनी चाहिए, ना उसमें पानी ज़्यादा हो ना ही सीमेंट ज़्यादा हो। अगर सीमेंट ज़्यादा होगा तो मिक्सचर ज़्यादा ड्राई हो जाएगा, फिर भी बॉन्ड नहीं बनेगा, और पानी ज़्यादा होने से भी नहीं, तो मिक्सचर ज़्यादा पतला हो जाएगा उससे। Concrete should form homogeneous mixture. जो कंक्रीट है वो सारा एक तरह से आपको होमोजीनियस मिक्सचर दिखना चाहिए, उसके अंदर से आपको जो एग्रीगेट है वो अलग ना दिखे, या फिर उसके अंदर से आपको सैंड ना दिखे, ज़्यादा ड्राई ना हो, तो एक तरह से एक समान मिक्सचर होना चाहिए homogeneous. Concrete should be enough workable to fill the form work completely. जो फॉर्म वर्क है हमने सजाया है, जैसे कि कॉलम का जो फ्रेम सजाया है, रखा है, बनाया है, उसके अंदर जितना भी कंक्रीट डालें उसको अच्छी तरह से भर सके, उसमें खाली जगह न रह जाए। जैसे एक हमने चौरस फ्रेम ले लिया, उसके अंदर हमने कंक्रीट को भरना है तो उसको पूरी तरह से भर दे, उसकी ऐसी ही उसकी डेंसिटी और फ्लो होना चाहिए, ठीक है। It should be fire resistant. जो कंक्रीट है बनने के बाद, सूखने के बाद उसको आग ना लगे, फायर में उसमें जलनशील पदार्थ नहीं होने चाहिए उसके अंदर कोई भी। It should have minimum shrinkage. Concrete जब सूख जाए उसके बाद वो फॉर्म वर्क से ज़्यादा श्रिंक ना करे। उसके बाद the water जो हम यूज़ करते हैं कंक्रीट के अंदर, उसके अंदर ऑर्गेनिक मटेरियल्स नहीं होने चाहिए, इसकी वजह से स्ट्रेंथ कम हो जाएगी कंक्रीट की। It should be economical. Concrete जो है अल्टीमेटली एंड के ऊपर सारा का सारा बजट के अंदर होना चाहिए। Means it it should be not too expensive कि हम बहुत ज़्यादा उसके अंदर extra material, extra ordinary materials डाल रहे हैं लाके, ठीक है। तो हमने जो भी इंजीनियर ने बिल्डिंग डिज़ाइन करनी है वो उसको देख के कि उसकी कितनी स्ट्रेंथ रिक्वायरमेंट्स हैं वैसा ही डालना है। अगर वहाँ पे एम ट्वेंटी फाइव चाहिए तो एम ट्वेंटी फाइव ही डलेगा, ना कि हम एम फिफ्टी बना के डालते रहेंगे, ठीक है। लोड की रिक्वायरमेंट के हिसाब से ही कंक्रीट की सिलेक्शन होनी चाहिए। आफ्टर ऑल जो री इन्फोर्स कंक्रीट है उसके यूजेस क्या होंगे, कहाँ कहाँ आपने देखा होगा कंक्रीट कहाँ कहाँ वैसे यूज़ होता है, तो बिल्डिंग्स के अंदर यूज़ होता है। जो सारी बिल्डिंग्स कंक्रीट की जो कॉलम्स एंड बीम्स बनते हैं और रूफ स्लैब्स भी डलती हैं, सारी कंक्रीट की होती हैं। फ्लाई ओवर्स आपने देखे होंगे सारे कंक्रीट के, उसके पिलर से लेके स्लैब तक बीम भी सारे कंक्रीट के आजकल बन रहे हैं। जो वाटर टैंक्स हैं हमारे वो भी कंक्रीट के हैं, जैसे कि इंड्स टैंक। उसके बाद नेक्स्ट है red and road and rail bridges. Road भी आजकल कंक्रीट की बन रही हैं, जो नेशनल हाईवेज़ हैं उसके अंदर कंक्रीट की स्लैब है जो बिछाई जाती है, उसके ऊपर गाड़ियाँ चलती हैं। तो जो रेल ब्रिजेस हैं वो भी कंक्रीट के, वो फ्लाई ओवर्स के जैसे ही होते हैं। नेक्स्ट है चिमनीज एंड टावर्स।
जो चिमनीज एंड टावर्स हैं वो भी यूजली कंक्रीट की बन रही हैं, जो सर्कुलर शेप में हो गया। कई घरों में जहाँ पे सर्दी ज़्यादा होती है वहाँ पे अंदर चिमनी लगाई जाती है, वो भी आजकल कंक्रीट की बन रही है। रिटेनिंग वॉल्स भी कंक्रीट की बनती हैं। जो पहाड़ों से रिटेनिंग वॉल होती क्या है, जब हम पहाड़ों पर ट्रैवल करते हैं तो पहाड़ों के आगे एक दीवार बनाई होती है ताकि जो पहाड़ों की मिट्टी है वो स्लाइड होकर रोड पे ना आ सके और जान माल का ख़तरा ना हो। Next is bunkers and silos. जो भी जहाँ पे फौजी ठहरते हैं जंग की बंकर तो आपने सबने देखे ही होंगे जंग के वक्त, उसमें आरसीसी स्लैब डाल के कंक्रीट डाला जाता है छत के ऊपर ताकि जो ऊपर से अगर कोई बम वगैरह गिरता है तो सेफ्टी हो सके उसकी, उनको नीचे कोई नुकसान ना हो जो आदमी नीचे से वॉर पे, वॉर के अंदर शामिल है। नेक्स्ट इज़ एडवांटेजेस क्या है आरसीसी की। सो आरसीसी की स्ट्रेंथ एक तो सबसे ज़्यादा होनी चाहिए, ठीक है, ड्यूरेबल होना चाहिए टेंशन के अंदर भी, क्योंकि जो कंक्रीट होता है वो कंप्रेशन में स्ट्रॉन्ग होता है और हम सरिया इसलिए बीच में डालते हैं आरसीसी के अंदर ताकि उसमें टेंशन में भी स्ट्रॉन्ग हो सके। टेंसाइल स्ट्रेस आपने कंप्रेसिव स्ट्रेस पहले पढ़ चुके हैं आप। जो कंप्रेसिव स्ट्रेसेस होती हैं वो दबाव वाली होती है, टेंसाइल खिंचाव वाली, खींचने वाली स्ट्रेस को टेंसाइल स्ट्रेसेस कहते हैं। और मरोड़ वाली स्ट्रेस को क्या कहते हैं, torsional stresses. Next is durability होनी चाहिए कि काफ़ी लंबा चले, सौ साल तक हम कोई भी आरसीसी स्ट्रक्चर को डिज़ाइन करते हैं। नेक्स्ट उसकी मोल्डेबिलिटी, आपको पहले ही बताया था कि उसको मोल्ड हम आराम से कर सकें, जैसे कि जिस भी हमने फोम वर्क में फ्रेम में डाला है उसको वो अच्छी तरह से उसी की शेप ले ले। तो ये एक बड़ी अच्छी एडवांटेज है कि हम किसी भी तरह की शेप दे सकते हैं कंक्रीट से इसको। नेक्स्ट इज़ डक्टिलिटी, जो उसके अंदर स्टील की हम रीइंफोर्स सरिया डालते हैं वो डक्टाइल होता है, उसकी स्ट्रॉन्ग टेंसाइल स्ट्रेंथ होती है, इसकी वजह से कंक्रीट भी काफ़ी बेंड्स एंड लोड सह लेता है। इसलिए हम जैसे आपने देखा होगा एक पिलर के बाद दूसरा पिलर काफ़ी दूर होता है, उसके अंदर जो बीम होता है वो सारे लोड ले लेता है और पिलर को ट्रांसफ़र कर देता है। पिलर जो है कॉलम वो नीचे ज़मीन के अंदर स्ट्रक जो फाउंडेशन है उसमें ट्रांसफ़र करता है। तो इसलिए हमें बार बार के पिलर नहीं चाहिए। नेक्स्ट इकोनॉमी, जो आरसीसी है अल्टीमेटली आपकी रिक्वायरमेंट के हिसाब से ठीक बैठे, जितनी आपको प्रॉपर लोड की रिक्वायरमेंट है वो उसकी, वैसे भी उसके आरसीसी की कोई मेंटेनेंस नहीं है उसके बाद बनने के बाद, सो ये भी एक बेनिफिट है। नेक्स्ट is transportation, RCC को बड़ी ही आसानी से ट्रांसपोर्ट किया जा सकता है। अगर आपने छत डालनी है तो नीचे से हम उसको ऊपर भी लेके जा सकते हैं किसी भी ट्रॉली की मदद से या मैनुअली भी। सो इतनी जल्दी वो हार्ड नहीं होता, बस ये ये इतना ध्यान रखना है कि वो हार्ड ना हो जाए, उससे पहले वो मूव करता रहे। अगर कंक्रीट जो है मूव करता रहेगा तो वो आसानी से हार्ड नहीं होगा, उसको सेट होने के लिए स्टेबिलिटी चाहिए।
और उसके जैसे जैसे कंक्रीट एक कंक्रीट का बैच पड़ा रहे तो उसको बार बार पानी चाहिए और मूवमेंट चाहिए। सो, थोड़ी थोड़ी देर बाद जो एक्चुअली सीमेंट है वो पानी को सोख लेता है अपने अंदर। तो आपको पहले बताया सीमेंट और वाटर की रिएक्शन से ही ये हार्ड होता है। नेक्स्ट इज़ आपने ये सुना होगा आरएमसी जो टीएम होते हैं ट्रांसिट ट्रांजिट मिक्सर्स एक बड़े से ट्रक होते हैं, उनके पीछे बड़ा सा एक ड्रम घूम रहा होता है। So they are called TM इनको ट्रांजिट मिक्सर्स कहते हैं। तो ये ट्रांजिट के वक्त इधर उधर ट्रांसपोर्ट करते हैं जब कंक्रीट को एक जगह से दूसरी जगह, ये साथ साथ मिक्सिंग करते रहते हैं उनकी। So next is concrete should be it is fire resistant so concrete को जल्दी से आग नहीं लगती अगर उसके अंदर कोई जलनशील पदार्थ नहीं है तो। So next is permeability RCC जो है, ये एक्चुअली इम्परमेबल होता है, पानी इसके आर पार नहीं जाता, क्योंकि इसके सारे जो पोर्स होते हैं छोटे छोटे पोर्स वो पहले ही पानी कवर कर लेता है सीमेंट के साथ मिलकर, और इसीलिए ये एक हार्ड मास बना लेता है जो कि इम्परमीबल है। एक तरफ से पानी डालोगे दूसरी तरफ नहीं जाएगा उसके अंदर, पानी को आसानी से नहीं आर पार होने देता। सो सिज्मिक रेजिस्टेंस, जो आरसीसी स्ट्रक्चर है उनकी सिज्मिक रेजिस्टेंस बहुत अच्छी होती है। सिज्मिक मतलब अर्थक्वेक लोड्स, वो अर्थक्वेक के जो लोड होते हैं, कुछ भी जो अर्थक्वेक की वजह से बिल्डिंग हिलती है तो वो सिज्मिक लोड आराम से बियर कर लेता है। क्यों? क्योंकि उसके अंदर strong compression and tensile strength है। नेक्स्ट इज डिसएडवांटेजेस क्या है आरसीसी की। पहले तो एक तो आरसीसी जो स्ट्रक्चर है वो बहुत हैवियर होती हैं, ठीक है, ज़मीन पे उनका एक्स्ट्रा लोड पड़ता है, कैसे वुड से, ग्लास से, स्टील से। आरसीसी स्ट्रक्चर्स का मास बहुत ज़्यादा होता है। सेकंड इज़ कि उसके लिए हमें लॉट्स ऑफ फॉर्म वर्क चाहिए, जैसे शटरिंग करनी होती है, हमने स्लैब डालनी है तो काफ़ी सारा सामान चाहिए शटरिंग का, और कॉलम डालने हैं तो हमें उसकी भी शटरिंग करनी होती है। सो फॉर्म वर्क बहुत चाहिए आरसीसी को डालने के लिए। नेक्स्ट इज़ कंक्रीट जो है आरसीसी वो बहुत टाइम लेता है सेट होने के लिए, अपनी फुल स्ट्रेंथ देने के लिए। अट्ठाईस दिन की क्योरिंग लगती है उसको, तो हमें अट्ठाईस दिन लगातार पानी देना होता है उसको थोड़ा थोड़ा, ताकि वो उसको गीला रखना होता है, डैम्प, अपनी फुल स्ट्रेंथ गेन कर सके। इसलिए हम उसको थोड़ा थोड़ा पानी देते रहते हैं ताकि उसके सारे पोर्स जो हैं पानी से भर जाएँ और रिएक्शन सीमेंट और वाटर की अच्छे से होती रहे और अपनी पूरी स्ट्रेंथ पर वो कंक्रीट आ जाए। सो इसलिए ये टाइम लगता है। अदर देन कुछ अलग सा मटेरियल, जैसे हम स्टील की अगर कोई पुल ब्रिज बनाते हैं स्टील का, आपने देखे होंगे स्टील के पुल, तो स्टील का पुल क्या होता है, इजीली फैब्रिकेट हो जाता है आराम से, उसको बस नट बोल्ट लगाए, जोड़ते गए और बन गया, तैयार हो गया। तो आरसीसी को थोड़ा टाइम चाहिए होता है इसलिए।
Next is suitability of steel as reinforcing material. अब स्टील ही रीइंफोर्सिंग मटेरियल क्यों actually? Next first is it should be easily and cheaply available in bulk. Steel जो है आराम से मिल जाता है और मिलना भी चाहिए कि बल्क के अंदर, जैसे सरिया हमें इकट्ठा भी चाहिए काफ़ी सारा तो मिल जाना चाहिए। नेक्स्ट, उसकी हाई टेंसाइल स्ट्रेंथ होनी चाहिए। हम स्टील से यही उम्मीद करते हैं उसकी टेंसाइल स्ट्रेंथ अच्छी अच्छी होगी, जो उसकी यील्ड स्ट्रेंथ भी अच्छी होगी। सो, जो स्टील का थर्मल कोफिशिएंट ऑफ एक्सपेंशन है should be nearly equal to that of concrete to minimize thermal stress. मतलब ज़्यादा गर्मी में कितना उसका कंक्रीट के बराबर ही एक्सपेंड और कॉन्ट्रैक्ट होना चाहिए। Next is it should be durable. So जो स्टील है वो भी कंक्रीट की तरह ज़्यादा चले। नेक्स्ट is उसके ऊपर जो मिल से जो स्केल्स लगे होते हैं, जो निशान मिल के ना लगे हों, लूज रस्ट ना हो, पहले से जंग ना लगा हो, हमें साफ देख कर लेना है, ठीक है। उसके ऊपर कोई पेंट वगैरह ना लगा हो, क्योंकि पेंट जो है वो बॉन्ड अच्छा नहीं बनाता कंक्रीट के साथ। So thus they all reduce the bond. Next is it should be capable of forming perfect bond or grip with concrete so that stresses are transferred from one material to another. उसकी जो है ऐसा सरिया होना चाहिए, उसके ऊपर कट्स भी होने चाहिए ताकि वो अच्छे से ग्रिप बना सके। जो उसके ऊपर हमने वो डिफॉर्म्स डिफॉर्मेशंस दी होती हैं सरिये के ऊपर टेढ़ी टेढ़ी, आपने देखा होगा, तो वो एक्चुअली किसके लिए होती हैं कि वो बॉन्ड बना सके कंक्रीट के साथ अच्छे से। नेक्स्ट is जो है उसकी हाई टेंसाइल स्ट्रेंथ होनी चाहिए स्टील की, और होती भी है। So thus it has a high tensile strength. Next is thermal coefficient is equal to concrete. Next is it develops good bond with concrete. It is cheaply and easily available in bulk. It is economical comparing all the aspects. अब स्टील दो तरह का हम यूज़ करते हैं, एक तो माइल्ड स्टील और एक H Y S D steel, means high yield strength deformed bars. तो पहले माइल्ड स्टील की बात करेंगे, इसकी प्रॉपर्टीज़ क्या होती हैं। माइल्ड स्टील आपने देखा होगा, चैनल जो रेलिंग्स लगती हैं, गेट्स बनते हैं, ये सारे माइल्ड स्टील के बनते हैं। ईजिली वेल्ड हो जाते हैं, easily fabricated, very easily fabricated. So thus जो है माइल्ड स्टील की हम काफ़ी सारी शेप्स और स्ट्रक्चर्स बना सकते हैं। ये कुछ सेक्शंस हैं जो माइल्ड स्टील के आते हैं बाज़ार में, ये चैनल सेक्शंस हैं। ये एक्चुअली एच वाई एस डी से थोड़े लाइट होते हैं और इजीली इनकी टेंसाइल स्ट्रेंथ भी, इनकी डक्टिलिटी ज़्यादा होती है, टेंसाइल स्ट्रेंथ इनकी एच वाई एस डी से कम होती है। So thus these are the most ductile types available. इन मतलब इनमें डक्टाइल डक्टिलिटी होती क्या है, ability of a material to be so that it can be formed into wires.
Next is this bars are mostly plain and round and hot rolled. ये प्लेन बार्स होते हैं या कुछ इस तरह के सेक्शन होते हैं, इसके अंदर प्लेन बार्स आपको दिख रहा होगा। Next is to bind with concrete hooks and bends are provided at the end to provide anchorage. इसको एंड पे एक बैंड वेल्ड करना होता है साथ में, ताकि उसको कंक्रीट के साथ वो अच्छा बॉन्ड बना सके। Next is it can give sufficient warning before failure. इसमें खींचने की शक्ति बहुत होती है, सो ये पहले सफिशिएंट वार्निंग का मतलब ये पहले अगर ये टूटने वाला हो तो ये पहले बेंड हो जाएगा अच्छे से। सो आपको पता चल जाएगा इसमें क्रैक्स आ रहे हैं और ये स्ट्रक्चर जो है बेंड हो रही है, इतनी आसानी से नहीं टूटेगी। सो पहले ये अपनी डक्टिलिटी पावर शो करेगा। So it gives a sufficient warning before failure. फिर इसको हम आरसीसी वर्क में इसलिए नहीं प्रेफर करते क्योंकि इसकी जो यील्ड स्ट्रेंथ है बहुत, बहुत लो है। मीन्स ये लोड को कम सह सकता है, उसके पहले ही ये खींचना शुरू हो जाएगा और बेंड होके टूट जाएगा। सो हमें स्ट्रॉन्ग और cold rolled, usually cold rolled bar सही होते हैं, इसलिए क्योंकि हम उसको उसकी टेंसाइल स्ट्रेंथ ज़्यादा हो, हमने छत या कॉलम डालते हैं उसने काफ़ी सारे हैवी मासिस के लोड्स लेने होते हैं, तो उसमें उस, उसको सहने की शक्ति हो, इसलिए उसकी एम पी ए ज़्यादा हो, मीन्स उसकी स्ट्रेस सहने की शक्ति ज़्यादा हो। Next is properties of H Y S D bars. अभी बताया high yield strength deformed bars, ये कोल्ड रोल्ड भी होते हैं और हॉट रोल्ड भी होते हैं। इसकी हाई यील्ड स्ट्रेंथ होती है बट कोई डेफिनेट पॉइंट नहीं होता यील्ड का। अगर हम सरिये को दोनों तरफ से पकड़कर उसको खींचते हैं मशीन के अंदर तो ये नहीं पता वो कहाँ से पतला हो जाएगा, मतलब कहाँ से वो उसके उसमें खिंचाव आएगा। So it does not have definite point of yield. Deformations are provided at the surface of bars to check slipping against RCC. ये इसके ऊपर आपको लाइनें दिख रही होंगी, इसमें डिफॉर्मेशन है। ये आरसीसी के साथ अच्छा मजबूत बॉन्ड बनाने के लिए ये लाइंस दी जाती हैं। Next is tensile strength is very high. 450 से लेके 550 तक मार्केट में आराम से सरिया मिल जाता है। ये हाई स्ट्रेंथ वाले बार्स होते हैं। तो next is it is mostly preferred in RCC work. RCC work के अंदर ही इन इस तरह के बार्स को प्रेफर किया जाता है। इनको ओवरलैप लेंथ भी लेस चाहिए होती है और इस hence they are economical. So ये सस्ते पड़ते हैं फैब्रिकेट करने में भी और डिज़ाइन करने में भी। नेक्स्ट are structure के ऊपर अब लोड कौन कौन से पड़ते हैं। लोडिंग ऑन स्ट्रक्चर एक I S code है 875, इसके अकॉर्डिंग स्ट्रक्चर की लोडिंग कैसी है। सो, कौन कौन से लोड होते हैं। First is dead load, second is live load, wind load is third, fourth is snow load and fifth is seismic load, sixth is impact loads.
सो गाइस एक्सप्लेन करूँगा अभी। तो first is dead load. Dead load क्या होता है? बिल्डिंग का अपना वेट, जितना भी हमने बिल्डिंग का वेट बना दिया है, सो डेड लोड होता है बिल्डिंग का अपना वेट। जैसे कि एग्जांपल दूँ तो फर्स्ट इज़ टावर। टावर आप सबने देखा होगा, जब अगर हम कोई भी टावर है, मोबाइल टावर है, वो अपने आप में एक डेड लोड, सारी उसका खुद का डेड लोड है नीचे ज़मीन के ऊपर। सो अपने आप में एक स्टैंडिंग स्ट्रक्चर है, वो उस पर कोई मूव नहीं कर रहा। सो उस जो बिल्डिंग अपना बाहर डेड लोड, हम घर बना के उसको छोड़ देते हैं, तो जो बाहर वो ज़मीन पे डालता है वो that is dead load. या अगर हम उस पर बैठे हैं, बिल्कुल मूव नहीं कर रहे घर के अंदर, तो सारा weight including us, so that is dead load. And the second is live load. जो भी हम छत के ऊपर या ज़मीन के ऊपर चलते हैं यूजली, तो that that is live load, चलने वाला लोड, मूविंग लोड। ये कहाँ कहाँ मिलता है? यूजली इंडस्ट्रियल बिल्डिंग्स में, जैसे कि फैक्ट्रीज में, एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस में, like college universities, office buildings के अंदर। सो यहाँ पे यूजली लाइव लोड होता है, वेरी करता रहता है, कभी कितने लोग होते हैं तो उनका लोड अलग होता है, कभी ज़्यादा होते हैं तो लोड ज़्यादा होता है, मीन्स वेरी करता रहता है। सो और ये मूव करता रहता है एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक। So that is called live loads. Wind loads, अगर बिल्डिंग यूजली नॉर्मली टू फ्लोर्स तक तो विंड लोड नहीं होता, अगर बिल्डिंग हाई चली जाती है, ऊँची बिल्डिंग, सो इसमें विंड लोड भी डिटरमिन होता है, लाइक विंड लोड भी ध्यान में रखना होता है, क्योंकि ऊपर जैसे जैसे ऊपर जाते हैं हवाएँ तेज़ होती रहती हैं, तो विंड्स का बहुत प्रेशर होता है बिल्डिंग के ऊपर। So wind load should be also considered in high rise buildings. Next is snow load. Snow load जहाँ जिन एरियाज़ में बहुत ज़्यादा बर्फ़बारी होती है वहाँ पे अल्टीमेटली स्नो छत के ऊपर आके सेटल करेगी। So snow load should be considered in those areas. Next is seismic load. जो अर्थक्वेक प्रोन रीजन्स होते हैं, जहाँ अर्थक्वेक बहुत ज़्यादा आते हैं, सो हमें उसकी फाउंडेशन डीप चाहिए, मजबूत चाहिए, तो अर्थक्वेक प्रोन जोन्स के अंदर सिज्मिक लोड को कंसीडर करना बहुत ज़रूरी होता है कि कितने रिक्टर स्केल पे वहाँ पे अर्थक्वेक ऑब्जर्व किया गया है, तो हमें सिज्मिक लोड भी पता होना चाहिए। नेक्स्ट आर इम्पैक्ट लोड्स. अब इम्पैक्ट लोड क्या होते हैं? जैसे अगर हम ड्रिलिंग करते हैं, अपने दीवार के अंदर ड्रिल लगाते हैं, तो आ, आस पास की दीवारों पे भी वाइब्रेशंस होती हैं। अगर हम दीवार को ठोकते हैं हथौड़े से, हैमर से, तो उसके अंदर आस पास की दीवारों में भी उसकी जो है शॉक्स सुनाई देते हैं। So these are impact loads. किसी हैवी चीज़ को रोल करते हैं तो सारे के सारे छत के ऊपर, अगर छत के ऊपर रोल करते हैं तो सारे की सारी छत के अंदर वाइब्रेशंस होंगी। सो इसको भी विदस्टैंड करना चाहिए जो हम स्ट्रक्चर बनाते हैं। These are impact loads.
Next are methods of construction like हम कौन से मेथड यूज़ करते हैं डिज़ाइन के अंदर। सो, पहला है वर्किंग स्ट्रेस मेथड ये आपका का सेकंड चैप्टर है। तो वर्किंग स्ट्रेस मेथड को हम यूजली इसके अंदर यूज़ करते हैं। ये हम ये आपके सिलेबस में है कि हर एक चीज़ वर्किंग स्ट्रेस मेथड से निकालो। सो, इसको ध्यान से इसकी हम अजम्पशन भी पढ़ेंगे कम्प्लीटली पढ़ेंगे फिर इसके बाद लिमिट स्ट्रेस मेथड करवाऊंगा। First is working stress method इसके अंदर हम अज्यूम करते हैं कि जो इलास्टिक बिहेवियर है स्टील और कंक्रीट का ठीक है? इनके अंदर रिलेशनशिप भी लीनियर है। तो जैसे जैसे जितना जितना स्टील बढ़ता है फैलता है उतना उतना कंक्रीट फैलता है और दोनों सेम श्रिंक करते हैं। मीन्स बोथ उनका बोथ का इलास्टिक जो बिहेवियर है वो बिल्कुल सेम है। जो स्ट्रेस स्ट्रेन रिलेशनशिप है स्टील के अंदर स्टील का और कंक्रीट का लीनियर है। मीन्स जितना ही उसके ऊपर दबाव डलता है उतना ही खिंचाव आता है। तो स्ट्रेस स्ट्रेन बिल्कुल लीनियर मानी गई है। सो प्योर इलास्टिक बिहेवियर इसके अंदर अज्यूम किया गया है। और इसकी अजम्पशंस क्या है? Plane section before bending will remain plane after bending. अगर सेक्शन प्लेन है बिल्डिंग किसी भी बीम का या कॉलम का तो वो बेंडिंग और उसके बाद बिना बेंडिंग के बेंडिंग से पहले दोनों प्लेन रहेंगे। Next is bond between steel and concrete is perfect और दोनों का आपस में एक होमोजेनियस बॉन्ड बना हुआ है। Next is the steel and concrete behaves as linear elastic material. जो स्टील एंड कंक्रीट हैं दोनों ही एक इलास्टिक जो है इलास्टिकली बिहेव करते हैं। आपको पहले ही बताया कि जितना ही कंक्रीट एक्सपेंड होगा या श्रिंक होगा उतना ही स्टील होगा। जो सारी टेंसाइल स्ट्रेसेस हैं वो रीइंफोर्समेंट ले रही है कंक्रीट नहीं, क्योंकि कंक्रीट वैसे भी बहुत कम टेंसाइल खिंचाव नहीं सह सकता, वो दबाव में मजबूत होता है। खिंचाव में मजबूत बनाने के लिए ही हम कंक्रीट के अंदर ये सरिया डालते हैं ताकि वो जो टोटल आरसीसी है इंक्लूडिंग कंक्रीट एंड स्टील ये दबाव में भी मजबूत हो सके और खिंचाव में भी। और जो stress in steel and concrete are related by factor known as modular ratio. अब एक मॉड्यूलर रेशियो होती है, ये हमें हर डिज़ाइन के अंदर कंसीडर करनी है। सो, इसका एक फिक्स्ड फॉर्मूला दिया गया है वर्किंग स्ट्रेस मेथड के अंदर। नेक्स्ट is उसकी लिमिटेशंस क्या है वर्किंग स्ट्रेस की। एक तो हम इसमें बहुत ज़्यादा लीनियर बिहेवियर अज्यूम कर लेते हैं, ऐसा एक्चुअल में होता नहीं है, it's it's not actually practical. So इसके अंदर ये सारे मेथड जो फैक्टर्स हैं रह जाते हैं, क्रीप, श्रिंकेज और उसके long term effects, stress concentration कितनी है, किस पॉइंट पे कितनी है, वेरियस पॉइंट्स पे। सो डिटेल जो उसकी ऑब्जर्वेशंस है वो सारी की सारी रह जाती है। नेक्स्ट is अगर सारे के सारे लोड एक्ट करते हैं, आपको बताया dead load, live load, wind load, अगर काफ़ी सारे लोड कोई कहाँ एक्ट करे कहाँ, सो ये सारे वर्किंग स्ट्रेस मेथड के अंदर अकाउंट नहीं होते। जो लिमिट स्टेट मेथड है दूसरा मेथड, वो बहुत ही डिटेल्ड ऑब्जर्वेशन वाला मेथड है, उसमें हर एक वैल्यू लोड के हिसाब से निकाली जाती है, उनका अलग अलग फॉर्मूला दिया गया है अंदर। Next is the actual factor of safety is not known. इसमें हम सिर्फ 1.5 लेके फैक्टर ऑफ सेफ्टी को सबसे मल्टीप्लाई कर देते हैं सारे के सारे, तो एक फिक्स्ड वैल्यूज़ दी गई हैं फैक्टर ऑफ सेफ्टी की भी, तो एक्चुअल वाला नोन नहीं होता कि कौन सी बिल्डिंग को कितना फैक्टर ऑफ सेफ्टी चाहिए, वो लिमिट स्टेट मेथड के अंदर होता है। तो लिमिट स्टेट मेथड में क्या है, लिमिट स्टेट जो मेथड है वो डील करता है स्ट्रक्चर की सर्विसेबिलिटी, ड्यूरेबिलिटी के अंदर, ठीक है। तो इसमें लिमिट स्टेट ऑफ कोलैप्स होता है कि स्ट्रक्चर जब कोलैप्स के वक्त कैसे डिज़ाइन करनी है ताकि कोलैप्स ना हो और उसकी सर्विसेबिलिटी काफ़ी लंबी हो, उसकी ड्यूरेबिलिटी काफ़ी अच्छी हो। So limit state of collapse के अंदर ये वेरियस कोलैप्सेस की जो लोड्स हैं कितना ले सकते हैं चेक किए जाते हैं, जैसे फ्लेक्जर के अंदर वो स्ट्रॉन्ग है कि नहीं, शीयर के अंदर, टॉर्जन के अंदर और कंप्रेशन के अंदर। सो ये सारे के सारे इनमें डिज़ाइन फोर्सेस चेक की जाती हैं कोलैप्स के अंदर, shear, flexure, torsion and compression. जो रेजिस्टेंस ऑफर्ड वह structure should not be less than designed value and that designed value shall be based on load combinations, ठीक है गाइस। नेक्स्ट is, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में भी बहुत बार पूछा जा सकता है, वर्किंग स्ट्रेस मेथड और लिमिट स्टेट मेथड के अंदर डिफरेंस क्या है। सो फर्स्ट is उनका स्ट्रेस स्ट्रेन बिहेवियर लीनियर है, आपको बताया वर्किंग स्ट्रेस मेथड का, और एल एस एम में नॉन लीनियर है। Next is WSM is also known as plastic design, ठीक है, और LSM is also known as elastic design. WSM के जो है आरसीसी डिज़ाइन के लिए है, ठीक है। LSM is strain based method. So WSM के अंदर स्ट्रेस बेस्ड है और एलएसएम के अंदर स्ट्रेन बेस्ड मेथड है। नेक्स्ट is WSM के Hooke's law is not allowed to cross the yield limit. In LSM stress is allowed to cross the yield limit. WSM के अंदर जैसे यील्ड लिमिट 250 दे दी तो डब्ल्यू एस एम के अंदर वो 250 है, उसको क्रॉस नहीं कर सकता। एल एस एम के अंदर 257, 258 तक वैलिड है। Next is WSM safety factor is considered. In LSM partial safety factor is considered, जो हम खुद निकालते हैं एल एस एम के अंदर बिल्डिंग के डिज़ाइन के हिसाब से। In RCC design by WSM tensile stresses are considered, ठीक है। In RCC design by LSM tensile stresses are not considered.
Section which is plane before bending remains plane after bending, ये वर्किंग स्ट्रेस मेथड की सबसे पहली एजम्पशन थी। न इसमें के अंदर section which is plane normal to the axis of structural component remains plane after bending. अगर मीन्स जो भी सेक्शन है वो normal to the axis of structure, अगर बीम है कोई, बीम आपको पता है कि हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन के अंदर होता है, तो जो उसकी एक्सिस के नॉर्मल है, मीन्स उसके एक्सिस के परपेंडिकुलर है सेक्शन, जो बीम का एक साइड हो गया फ्रंट, तो वो हमेशा प्लेन रहेगा आफ्टर बेंडिंग भी। सो मॉड्यूलर रेशियो इसकी फिक्स्ड वैल्यू आपको बताई थी, जो है एम इज इक्वल टू छोट स्मॉल एम हम मॉड्यूलर रेशियो को डिनोट करते हैं, it is two eighty by three into sigma C B C. So जो सिग्मा सी बी सी की वैल्यू है कोड में गिवन है, तो two eighty by three into sigma C B C means इसके अंदर जो है हम बेरिंग स्ट्रेस जो सिग्मा सी बी सी है इसको कंसीडर करते हैं, पर LSM के अंदर अल्टीमेट स्ट्रेसेस आर कंसीडर्ड, ठीक है। अब कौन-कौन से तरह के क्रैक्स आते हैं आरसीसी वर्क के अंदर, ये हम क्रैक्स क्यों नोटिस करेंगे, क्योंकि जो आपका नेक्स्ट चैप्टर है शेयर एंड डेवलपमेंट लेंथ, हमें कितनी एक्स्ट्रा लेंथ चाहिए सरिये की, या फिर उसके अंदर क्या हम कितने स्टेरअप्स डालेंगे या कितनी रिंग्स एक्स्ट्रा डालनी है बीम्स के अंदर कि ताकि उसके अंदर क्रैक्स ना आए। तो यूजली जो क्रैक्स ऑब्जर्व किए जाते हैं वो यहाँ से दिखेगा कि कौन-कौन से क्रैक्स आपको आते हैं इसके स्ट्रक्चर के अंदर। फ्लेक्सर क्रैक्स है सबसे पहले, फ्लेक्सर क्रैक्स, ये जो लिमिट स्टेट ऑफ फ्लेक्सर था कि फ्लेक्सर कोलैप्स था, ये स्ट्रक्चर फ्लेक्सर में कोलैप्स करती है, तो उसके क्रैक्स कैसे शो होते हैं, एक तो बीम से स्लैब के अंदर आएँगे या फिर बीम पे होंगे, ये यूजुअली वर्टिकल डायरेक्शन में होते हैं, ये आपने नोट करना है वर्टिकल डायरेक्शन में, ठीक है गाइस। नेक्स्ट है आरसी टाई, जो टाइज बांधते हैं हम सरिये में, ये आप देख रहे होगे जो पीछे बैकग्राउंड में है ये बीम सेक्शन है, और जो ये वाला ये कॉलम सेक्शन है वर्टिकल वाला। हम जब बीम का एक सरिया बांधते हैं तो उसके अंदर एक तो हॉरिजॉन्टल बार्स होते हैं, एक उसके ऊपर अक्रॉस टाइज होती हैं, जैसे कि ये दो बार्स हैं, इसके ऊपर हम टाइज बांधते हैं सरिये के अंदर। तो ये जो है across along the tie cracks आते हैं, जो टेंशन क्रैक्स होते हैं, क्योंकि टेंशन होता है जो सरिये में खिंचाव, अगर वो प्रॉपरली नहीं सह सकेगा तो उसके जो अक्रॉस the ties हैं वो टाइज से सेपरेट हो जाएगा खिंचाव ज़्यादा आने की वजह से। So next is torsion cracks, जो मरोड़ वाले क्रैक्स होते हैं जो जिसके अंदर एक एक फोर्स एक साइड को और दूसरी ऑपोजिट डायरेक्शन में लगती है, तो उसके साथ ये साइड वाले क्रैक्स आते हैं, ठीक है। पूरे के पूरे बीम के अंदर टेढ़े 45 डिग्री यूजली इसका एंगल होता है। नेक्स्ट is shear cracks. तो शीयर क्रैक्स होते हैं डायगोनल क्रैक्स 45 डिग्री एंगल पर, ये ऐसे बीम के अंदर दिखते हैं, या तो बिल्कुल बीच में होते हैं और या बीम के कॉर्नर से एज से शुरू होते हैं, ठीक है। तो गाइस ये आज का टोटल लेक्चर था। नेक्स्ट हम शीयर एंड डेवलपमेंट लेंथ के बारे में पढ़ेंगे और उसके न्यूमेरिकल्स भी करेंगे। तो thank you guys for giving your precious time.